हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और ये देखिए दोस्तों, ये है पाँच लीटर का केन और पाँच लीटर के केन में लगा हुआ है ये पौधा। और ये पौधा कौन सा है? ये पौधा है मैक्सन पेटोनिया का, जो कि अब समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। तो दोस्तों, अगर आपके घर में भी इस तरीके के पाँच लीटर के डिब्बे आ रहे हैं तो उन पाँच लीटर के डिब्बों को आप बिल्कुल भी मत फेंकिए। इनमें प्लांट जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। सभी पौधे बहुत ही स्वस्थ रहते हैं और बहुत ही अच्छे से ग्रो भी करते हैं। इनमें देखिए दोस्तों, इन छोटे छोटे कंटेनर में प्लांट लगाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला फ़ायदा तो दोस्तों यही है कि इनमें मिट्टी बहुत कम मात्रा में आती है। दूसरा, इनके लिए हमें कोई पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है, बिल्कुल फ्री के पड़ते हैं। इनके लिए हमें किसी भी प्रकार की दुकान में, शॉप में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये हमारे घर पे ही, हमारे रसोई घर से ही हमें उपलब्ध हो जाते हैं। कूड़े कचरे में जाते हैं दोस्तों तो एक पहाड़ का रूप ले लेते हैं, लेकिन अगर इनमें हम पौधे लगा लेते हैं तो चारों तरफ हमें हरियाली देखने को मिलती है। दोस्तों ये देखिए, इनमें जो है फूल भी बहुत अच्छे से आते हैं और हरियाली भी बहुत अच्छे से देखने को मिलती है। इन डिब्बों में प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। बस कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होता है। एक तो वेल ड्रेन मिट्टी आप बनाइए, दूसरा जो है नीचे ड्रेनेज बहुत अच्छे से बनाइए। अगर ड्रेनेज बहुत अच्छे से बनेंगे तो आपका कोई भी पौधा बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। ये जो पौधा है ये कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है दोस्तों। तो इन बेकार के कंटेनर में, बेकार की चीज़ों में दोस्तों फूल भी देखने को मिलते हैं, फल भी देखने को मिलते हैं। तो इन कंटेनरों को आप बिल्कुल भी मत फेंकिए और आप इनका यूज़ कर सकते हैं अपने terrace garden में। दोस्तों ये काफ़ी लंबे समय तक चलते रहते हैं, चार से पाँच साल इन्हें कुछ भी नहीं होता है, आराम से ये कंटेनर चलते हैं। तो आप इनका यूज़ करके जो है एक सुंदर सा garden बना सकते हैं। कटिंग से ये प्लांट जो है बहुत ही ईजीली लग जाता है। ये देखिए दोस्तों, ये एक और कंटेनर है, इसमें भी देखिए मेरा ये मैक्सन पिटोनिया का प्लांट लगा हुआ है। ये भी कटिंग का प्लांट है दोस्तों। मेरे घर से जो भी wastematerial निकलता है दोस्तों, मैं उनको बिल्कुल भी कूड़े कचरे में नहीं फेंकती हूँ, चाहे वो बेकार की बोतलें हों या बेकार के इस तरीके के कंटेनर हों या बेकार का किचन वेस्ट हो, मैं किसी भी चीज़ को फेंकती नहीं हूँ। सबका यूज़ अपने terrace garden में कर लेती हूँ। ये भी देखिए पाँच लीटर का केन है और इसमें प्लांट मेरा कितनी खूबसूरती के साथ देखिए दोस्तों ग्रो कर रहा है। पौधे बहुत ही अच्छे से, बहुत ही हेल्दी बने रहते हैं। बस आपको जो है कुछ बातों का ही ध्यान देना होता है। उसके बाद जो है आप इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिए। आप सब्जियों के छिलकों का फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, फलों के छिलकों का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, चाय पत्ती का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं दोस्तों। जो यूज़ की हुई चाय पत्ती होती है उसको आप अच्छे से वॉश करके जो है अपने सभी पौधों में दे सकते हैं। तो दोस्तों हमारी खाद की भी जो बहुत समस्या होती है वो भी बहुत हद तक जो है कम हो जाती है। अगर हम जो है किचन वेस्ट और चाय, रसोई से निकलने वाले चाय पत्ती, इन सब का यूज़ करें तो हमें जो है बहुत अधिक खाद देने की भी आवश्यकता नहीं होती है पौधों को। तो देखिए मेरा पौधा बहुत ही अच्छे से पाँच लीटर के केन में जो है ग्रो कर रहा है दोस्तों। काफ़ी लंबे समय से ये बना हुआ है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी देता है।
एक और कंटेनर है दोस्तों, ये देखिए, ये भी पाँच लीटर का ही केन है और इसमें भी मेरा मैक्सिन पेटोनिया का प्लांट लगा हुआ है और बहुत ही खूबसूरती के साथ ये पौधा देखिए पाँच लीटर की केन में चल रहा है दोस्तों। बहुत अच्छे से फ्लावरिंग देते हैं ये पौधे मैक्सिन पेटोनिया के। तो दोस्तों, इस तरीके से अगर आपके घर में इस तरीके के पाँच लीटर के केन आ रहे हैं तो उनको बिल्कुल भी आप कूड़े कचरे में मत फेंकिए। आप उनका यूज़ जो है अपने terrace gardening में कर सकते हैं, इनमें जो है पौधे लगा सकते हैं। तो दो लीटर की केन भी आती है दोस्तों, आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं। और भी मेरे garden में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि मैंने जिनमें पौधे ग्रो कर रखे हैं। आज मैं आपसे सिर्फ पाँच लीटर के केन ही शेयर कर रही हूँ। ये भी देखिए दोस्तों, पाँच लीटर का केन है जिसमें लगा हुआ है मेरा गुलदाउदी का प्लांट। और गुलदाउदी का प्लांट जो है सर्दियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से ये पौधा लग जाता है। तो देखिए कितनी खूबसूरती के साथ ये पाँच लीटर के टेन में ग्रो कर रहा है दोस्तों। इस तरीके से मैंने एक planter बना लिया है और ये देखिए इस तरीके से एक लेडी का फेस बनाया है। तो इस तरीके से आप जो है कोई भी पौधा जो है इन पाँच लीटर की क्लेन में ग्रो कर सकते हैं दोस्तों। बहुत ही अच्छे से सभी पौधे इनमें ग्रो करते रहते हैं। ये भी पाँच लीटर का जो है केन है दोस्तों, जो हमारे घर में फुनाइल वगैरह की बॉटल आती है वही वाला केन है। और इसमें देखिए मेरा ये गुलदाउदी का प्लांट लगा हुआ है दोस्तों। देखिए कितना घना, कितना खूबसूरत ये पौधा इसमें ग्रो कर रहा है। तो इस तरीके से आप जो है इन कंटेनरों का यूज़ कर सकते हैं। और आपके घर में अगर इन्वर्टर है, इन्वर्टर का पानी जो आता है दोस्तों, उनकी केन आती है पाँच लीटर वाली, आप उसका उपयोग भी कर सकते हैं। उसमें भी पौधे बहुत ही अच्छे से ग्रो कर जाते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से पाँच लीटर की केन को आप बिल्कुल मत फेंकिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप इनमें पौधे लगाइए। बहुत ही लंबे समय तक ये आपके प्लांट जो है इनमें ग्रो करते रहेंगे और फ्लावरिंग भी आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। मैंने इस planter में बहुत सारे फ्लावर देखे हैं इन विंटर में। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है इस तरीके से बनाया हुआ ये planter. ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी पाँच लीटर की दही का डिब्बा है दोस्तों और इसमें ये मेरा लगा हुआ है क्लांचो का प्लांट, जो कि देखिए कितनी खूबसूरती के साथ ये मुझे फ्लावरिंग दे रहा है। ये पौधा भी कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है दोस्तों। तो अगर इस तरीके के पाँच लीटर के दही के डिब्बे आपके घर में आए दोस्तों तो उनको भी आप बिल्कुल मत फेंकिए, आप उनमें पौधे आराम से ग्रो कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छे से मेरा प्लांट ये ग्रो कर रहा है और कितनी खूबसूरती के साथ इसमें मुझे फ्लावरिंग भी देखने को मिल रही है। ये देखिए दोस्तों, ये है फूलों का गुलदस्ता और ये फूलों का गुलदस्ता किसमें लगा हुआ है देखिए दोस्तों, कितना प्यारा लग रहा है ये फूलों का गुलदस्ता। इस तरीके से बेकार की चीज़ें, बेकार के कंटेनर, इनमें प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं दोस्तों। बस थोड़ी सी हमें जो है कोशिश करनी है, इनका यूज़ करना है और आप इन्हें जो है अपने garden में यूज़ कर सकते हैं, बेझिझक यूज़ कर सकते हैं, निसंकोच हो के इसमें आप प्लांट लगा सकते हैं दोस्तों। सभी प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं ये फूलों का गुलदस्ता किसमें लगा हुआ है।
ये फूलों का गुलदस्ता लगा हुआ है दोस्तों एक बेकार से टूटे फूटे कंटेनर में। देखिए, ये पाँच लीटर का ऑयल का कंटेनर है दोस्तों, बिल्कुल टूट चुका है, काफ़ी लंबे समय से इसमें ये बना हुआ है मेरा पौधा, लेकिन देखिए प्लांट बहुत ही खूबसूरती के साथ चल रहा है। इतने गुच्छों में इसमें फ्लावर आए हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप ये मत सोचिए कि इन बेकार के कंटेनरों में पौधे ग्रो नहीं होते हैं दोस्तों। यकीन मानिए इन बेकार के कंटेनरों में, टूटे फूटे कंटेनरों में, kabad में बहुत ही अच्छे से सभी पौधे ग्रो करते हैं। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये टूटी फूटी सी कंटेनर में लगाया हुआ मेरा कलांचो का प्लांट, और पता भी नहीं चल रहा है दोस्तों कि ये मेरा जो गमला है, ये कंटेनर है, ये टूटा हुआ है। आगे से बहुत ही खूबसूरती के साथ ही मुझे फ्लावरिंग दे रहा है। तो आज दोस्तों मैंने आपसे शेयर किए अपने garden के पाँच लीटर वाले केन कि आप इनमें पौधे आराम से ग्रो कर सकते हैं। पाँच लीटर की केन में चलने वाले खूबसूरत पौधे मैंने आज आपसे शेयर किए हैं। इनको कूड़े कचरे में बिल्कुल भी मत फेंकिए और इनसे आप जो है एक सुंदर सा terrace garden ज़रूर बनाएंगे। Bye friends, happy gardening, thank you.